Hello guys, Pargati Idea channel पे आप सबका स्वागत है। आज हम political science सब्जेक्ट के NCERT बुक के थर्ड चैप्टर को कवर करेंगे, जिसका नाम है विश्व में अमेरिकी वर्चस्व। ये इस चैप्टर का पार्ट वन है। चलिए स्टार्ट करते हैं।
इस चैप्टर में हम ये जानेंगे कि कैसे अमेरिका एक शक्तिशाली राज्य है और विश्व में हर जगह पर उसके हर क्षेत्र में उसकी पावर या उसकी मर्जी या कह लो कि उसी की शक्ति की कैसे चलती है। इस चैप्टर का जो मेन पॉइंट है वो है वर्चस्व यानी कि hegemony, यानी कि अमेरिका की hegemony या अमेरिका का वर्चस्व पूरे विश्व में, पूरी विश्व व्यवस्था पे कैसे लागू होता है या कैसे चल रहा है। ठीक है, तो एक वर्ड यूज होता है इसमें वर्चस्व, जिसका hegemony बोलते हैं। इसका अर्थ जानते हैं कि इसका मीनिंग क्या है। तो इसका मीनिंग है कि सभी क्षेत्र, वह चाहे सेना का हो, आर्थिक हो, राजनीतिक हो या सांस्कृतिक हो, सब में सबसे ऊपर या सबसे ताकतवर होना। ठीक है, मीनिंग कंक्लूजन में मीनिंग होगा सभी क्षेत्रों में एकमात्र शक्ति का केंद्र होना, उससे बीट करने वाली कोई शक्ति ना हो। ठीक है, शक्ति का यूज़ यहाँ पे हम मतलब एक राज्य के लिए कर सकते हैं, जैसे अमेरिका से बीट करने के लिए अभी फ़िलहाल में कोई भी शक्ति नहीं है। द्वितीय जो शीत युद्ध का दौर था उसमें सोवियत संघ जो था वो अमेरिका की शक्ति से बीट करने के लिए था, उसमें शक्ति संतुलन की स्थिति बनी हुई थी। द्वितीय विश्व युद्ध के बाद में सोवियत संघ एक महाशक्ति के रूप में आया था और अमेरिका ऑलरेडी एक महाशक्ति था, तो इन दोनों के बीच में शक्ति संतुलन बना हुआ था। शीत युद्ध का दौर चला हुआ था, वो दोनों एक दूसरे पर टिप टिक्का टिप्पणी करते थे, सैन्य संगठन बनाए, बहुत सारी संधियाँ की, ठीक है, परमाणु प्रसार किया, परमाणु बमों की होड़ लग गई, हथियारों की बनाने की होड़ लग गई थी। ये शीत युद्ध के दौर में हुआ था। लेकिन जैसे ही शीत युद्ध खत्म हुआ, सोवियत संघ का विघटन हुआ, उसके बाद अमेरिका एकमात्र शक्ति बन गया, पूरे विश्व में सबसे ऊपर वही रह गया। इसी को हम उसकी hegemony से जोड़कर चलते हैं। तो वर्चस्व के शब्द का अर्थ हो गया सभी क्षेत्रों, जैसे सैन्य, आर्थिक, राजनीतिक, सांस्कृतिक क्षेत्र में अंतर्राष्ट्रीय राजनीति पर एकमात्र शक्ति केंद्र होना। ठीक है, जो ये hegemony शब्द है इसका प्रयोग प्राचीन यूनान में किया गया था। और यूनान में आपको पता होगा कि वहाँ पे नगर राज्य थे, वहाँ पे राष्ट्र राज्य नहीं होते थे, नगर राज्य होते थे। और नगर राज्यों में जिसकी पावर ज़्यादा चलती थी उसके लिए ये यूज होता था। और एथेंस की ज़्यादा प्रबलता थी, मतलब एथेंस का प्रभाव सबसे ज़्यादा था, जैसे आज के टाइम पे अमेरिका का प्रभाव सबसे ज़्यादा देखा जाता है। ठीक है।
जैसे कि चैप्टर के नाम से ही पता चला, समकालीन विश्व में अमेरिकी वर्चस्व, यानी कि अमेरिका के वर्चस्व का पता करेंगे कि वो कैसे करता था। वर्चस्व का मीनिंग हम बता चुके हैं कि क्या होता है। अब हम देखेंगे कि अमेरिका का वर्चस्व कैसे है, कैसे वो पूरे विश्व में एक शक्तिशाली पावर मतलब पावर के रूप में सबसे ऊपर है। ठीक है, तो इन पॉइंट्स को हम कवर करते चलेंगे, इससे हमें पूरे जो चैप्टर है उसकी समरी पता चल जाएगी। ठीक है, तो हमारा फर्स्ट पॉइंट है 1991 में सोवियत संघ के विघटन के साथ ही शीत युद्ध का अंत हो गया। 1991 में सोवियत संघ का विघटन हो गया, शीत युद्ध का भी अंत हो गया और अमेरिकी वर्चस्व की स्थापना के साथ विश्व राजनीति का स्वरूप एक ध्रुवीय और अमेरिका का वर्चस्व, क्योंकि वो एक इकलौती महाशक्ति बच गया था, तो विश्व क्या था, वो एक ध्रुवीय हो गया। फिर है कि अगस्त 1990 में 1990 में इराक ने अपने पड़ोसी देश पर कुवैत, जो उसका पड़ोसी देश था कुवैत, उस पर कब्जा कर लिया। इराक के राष्ट्रपति कौन थे? सद्दाम हुसैन थे उस टाइम पे। ठीक है, तो उन्होंने उस पर कब्जा कर लिया। फिर संयुक्त राष्ट्र संघ ने इस विवाद के समाधान मतलब की अगुवाई की। शीत युद्ध के दौर में क्या था कि सो जो संयुक्त राष्ट्र संघ है वो इतना इतनी बड़ी पहल नहीं कर पाता था, लेकिन जैसे ही शीत युद्ध खत्म हुआ, संयुक्त राष्ट्र संघ ने इसमें समाधान के लिए, इस विवाद के लिए समाधान के लिए अमेरिका को इराक के विरुद्ध सैन्य बल की अनुमति दे दी। अब एक एक तरफ से देखा जाए तो अमे संयुक्त राष्ट्र संघ क्या है, कोई ये तो है नहीं कि कोई राज्य शक्ति है, कोई इंटरनेशनल पावर है, वो एक सिर्फ संस्था है और जिसमें सारे देश एक साथ काम करते हैं। तो इसमें सबको पता है संयुक्त राष्ट्र संघ में जिसकी जो ज़्यादा मतलब वहाँ पे आर्थिक सहायता जो देता है, जिसका ज़्यादा योगदान होता है, उसी की पावर चलती है। तो अमेरिका की सबसे ज़्यादा पावर है क्योंकि उसका योगदान सबसे ज़्यादा है। ठीक है, इसलिए अमेरिका ने अमेरिका को ईरान के विरुद्ध सैन्य बल की अनुमति मिल गई। संयुक्त राष्ट्र संघ ने जो था ये एक सिर्फ एक नाटकीय फैसला था। नाटकीय फैसला क्यों कहते हैं? क्योंकि पावर तो सिर्फ जैसे कहते हैं कि योगदान अमेरिका का ज़्यादा था तो अमेरिका की ही पावर ज़्यादा थी। तो अमेरिका ने सिर्फ नाम के लिए संयुक्त राष्ट्र संघ का आ, वो था, लेकिन एक्चुअल में जो मनसा जिसको बोलते हैं, जिसकी जो ना इंटरनल जो स्ट्रेंथ थी वो क्या थी, वो अमेरिका की ही थी। तो अमेरिका राष्ट्रपति जॉर्ज बुश थे, उन्होंने इसको नई विश्व व्यवस्था की संज्ञा दी थी। ठीक है, यहीं से नई जो 1990 है, यहीं से नई विश्व व्यवस्था की शुरुआत हो जाती है। ठीक है, फिर नेक्स्ट है वर्चस्व का मीनिंग हम बता ही चुके हैं कि सैन्य, आर्थिक, राजनीतिक और सांस्कृतिक क्षेत्रों में अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर एकमात्र शक्ति का केंद्र होना। ठीक है, तो वो जो है अमेरिका ही है। अब आगे जाके हम ये देखेंगे कि जो वर्चस्व शब्द है, इसमें जो ये सैन्य, आर्थिक, राजनीतिक शक्तियाँ और क्षेत्र हैं, इनका वर्चस्व कैसे कैसे होता है। उससे पहले हम देखते हैं कि अमेरिकी जो उसके बाद में कौन आते हैं, अमेरिकी राष्ट्रपति बिल क्लिंटन आते हैं, जो दो कार्यकाल तक रहे थे। उस टाइम पे उन्होंने अंतर्राष्ट्रीय जो राजनीति है उसमें इतना इंटरफेयर करना बंद कर दिया था। तो उनकी जो नीति थी वो थी घरेलू नीति, घरेलू जो नीतियाँ हैं उनको मजबूत करना, ठीक है। और अंतर्राष्ट्रीय जो स्तर है उस पर लोकतंत्र को बढ़ावा देना, जलवायु परिवर्तन और विश्व व्यापार जैसे जो नरम मुद्दे थे उन पर ध्यान केंद्रित करना। इससे पहले वाले जो राष्ट्रपति थे वो क्या करते थे, वो सिर्फ अपना अपनी सैन्य शक्ति का बल दिखाना चाहते थे, अपनी पावर का पूरी दुनिया पर, मतलब ये कहते हैं ना कि शक्ति दिखाना, उसको बोलते थे, ठीक है। और जो ये ईरान पर कुवैत का था, इसमें क्या हुआ था, इसमें स्मार्ट बमों का प्रयोग किया गया था ईरान के ऊपर, ठीक है। और जो सद्दाम हुसैन थे उन्होंने इस ऑपरेशन मतलब इसमें इस युद्ध को क्या कहा था, उन्होंने कहा था कि सौ जंगों की एक जंग है, ठीक है। और इस युद्ध में चौंतीस देशों की मिली जुली सर मिली जुली सैन्य शक्ति से मतलब सेना ने ईरान ईरान के ऊपर हमला किया था। लेकिन इसमें छः लाख साठ हज़ार जो सैनिक थे उन्होंने इराक पर हमला किया था, ईरान नहीं इराक पे हमला किया था, ठीक है। और इराक इसमें परास्त भी हो गया था। इस जो ये ऑपरेशन किया गया था संयुक्त राष्ट्र के द्वारा, इसके इसका जो नाम रखा गया था वो रखा गया था ऑपरेशन डेजर्ट स्टॉर्म, ठीक है। ये इस चैप्टर में लगभग चार ऑपरेशंस के नाम आएंगे, हम धीरे धीरे उनको कवर करेंगे। तो पहला ये ऑपरेशन डेजर्ट स्टॉर्म आया था जो संयुक्त राष्ट्र संघ ने अमेरिकी जो वर्चस्व कह लो या उसके नेतृत्व में लगा लो, ठीक है। अब बात आती है कि जो अमेरिकी वर्चस्व इसमें कैसे कैसे दिखा था कि अमेरिका ने कि जो ये सैनिक छः लाख साठ हज़ार सैनिक यूज हुए थे, उसमें से जो पिचहत्तर प्रतिशत सैनिक थे वो सिर्फ और सिर्फ अमेरिका के थे, और बाकी जो चौंतीस देशों में थे उनके बाकी पच्चीस प्रतिशत ही थे, ठीक है। इसको हम इसको प्रथम खाड़ी युद्ध भी कहा गया था, ठीक है। और इस युद्ध में स्मार्ट बमों का प्रयोग किया गया था, इसलिए इसको कंप्यूटर युद्ध की संज्ञा भी दी गई थी। और इस युद्ध का जो है वो लाइव टेलीकास्ट दिखाया गया था हर मतलब विश्व के अलग अलग देशों में, ठीक है। तो इसको हम वीडियो गेम वार भी कह सकते हैं, ठीक है। फिर आता है, ये हो गया। फिर नेक्स्ट है 11 सितंबर 2001 के दिन इसकी इसकी शक्ति को आतंकवाद के विरुद्ध एक विश्वव्यापी युद्ध हुआ था, ठीक है। नौ बटे ग्यारह की घटना जिसको बोलते हैं, नाइन इलेवन की घटना भी कहते हैं।
ये था कि 11 सितंबर इसकी घटना का मेन क्या है, इस घटना में क्या हुआ था कि 11 सितंबर 2001 को अमेरिका के ऊपर, अमेरिका के जो मेन मेन शक्ति है ना, उस उनके ऊपर हमला किया गया था। अलकायदा के मतलब आरोप तो ये लगा था कि अलकायदा के आतंकवादियों ने कहा था कि 19 हाईजैकर्स थे अपहरणकर्ता, उन्होंने अलकायदा से माना जाता है वे जो जो अपहरणकर्ता थे वे अलकायदा गुट के थे। अलकायदा एक तालिबान का एक जो है वो आतंकवादी गुट था, ठीक है। तो इसमें क्या था कि उन्होंने उन्नीस जो हाईजैकर्स थे उन्होंने चार व्यवसाय व्यापारिक जो विमान थे अमेरिका के ही उनको हाईजैक कर लिया और उनको हाईजैक करने के बाद दो विमान थे जो वो उन्होंने वर्ल्ड ट्रेड सेंटर जो अमेरिका के न्यूयॉर्क में स्थित है उनसे टकरा दिया, मतलब उन सीधी उन पे भिड़ंत कर दी। फिर एक जो था वो पेंटागन पे और जो एक था वो भारत जो अमेरिका की जो संसद है उस पर करने मतलब उस पर अटैक होने वाला था, लेकिन वो किसी गांव में जाके गिर गया, मतलब उसकी डायरेक्शन चेंज हो गई, ठीक है। इसके खिलाफ अमेरिका ने एक ऑपरेशन चलाया था, ऑपरेशन इराकी फ्रीडम, ठीक है, इसका नाम दिया था ऑपरेशन इराकी फ्रीडम। किससे फ्रीडम दिलानी थी उनको? उनको आतंकवाद के विरुद्ध फ्रीडम ये ऑपरेशन चलाना था, ठीक है। तो इसमें क्या था, इसमें तीन हज़ार अमेरिकी सैनिक मारे गए थे और बड़ी संख्या में इराकी सैनिक मारे गए थे और कम से कम पचास के आसपास जो है निर्दोष नागरिक मारे गए थे, ठीक है।
हमारे नेक्स्ट वीडियो में हम टॉपिक कवर करेंगे। फर्स्ट है वर्चस्व के प्रकार, फिर वर्चस्व अवरोध के उपाय और लास्ट है भारत और अमेरिका के संबंध। चलिए गाइस, आज के लिए इतना ही।